नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से दोस्तों अगर आप अपनी लाइफ में कुछ नया सीखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा दोस्तों घर में होने वाली छोटी छोटी बातों में कई संकेत छुपे होते हैं इन संकेतों को अगर समझ लिया जाए तो हम जान सकते हैं कि भविश में आने वाला समय कैसा होगा और परेशानियों से बच सकते हैं जोतिश के अनुसर जब दरिद्रता बढ़ने की संभाव न होती है तो घर में छोटी छोटी बातें इशारा करती है आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि गरीबी बढ़ने वाले कौन-कौन से संकेत आपको मिल सकते हैं लेकिन दोस्तों उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट करते हैं कि वीडियो को लाइक जरूर करिएगा दोस्तों को शेयर कर दिजिएगा और अगर आपने अभी तक चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया है तो चैनल को सबस्क्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाईएगा अगर घर में कोई मुसीबत आने वाली है तो उसका असर सबसे पहले घर में लगे तुलसी के पौधे पर होता है तुलसी का पौधा बिलकुल सूख जाता है, जिसे घर में मुसीबत और दरिद्रता आने का संक्यत माना जाता है खाने पिने के नमकिन पदार्थों में काली चिटियों का पड़ जाना आपके आने वाले बुरे समय की और इशारा करता है अगर आपके घर में लगे पेड़ पौधों की पत्तियां सूखने लगे तो उसे तुरंत कटवा ले घर में लगे पेड़ पौधे हमेशा हरे भरे होने चाहिए घर में पेड़ पौधों की पत्तियां सूखनी नहीं चाहिए वरना बूधग रह खराब होता है और इससे आपके उपर कर्ज बढ़ता है पेड़ पोधों को रोजाना पानी जरूर दें, सुखने ना दें घर में ज़ाडू लक्ष्मी जी का सुचक है क्योंकि वो दरिद्रता को घर से बाहर निकालता है इससे घर में सुख सम्रुद्धी और धन दौलत आती है ज़ाडू के ओपर पाउन नहीं रखना चाहिए इससे लक्ष्मी का निरादर होता है घर का कोई छोटा बच्चा अचनक घर में ज़ाडू लगाने लगें ये शुभर रहता है ज़ाडू को उल्टा करके रखना अपशगुन माना जाता है ज़ाडू को हमेशा लिटा करके रखना चाहिए ज़ाडू को खड़ा करके रखने से घर में कलह बढ़ता है और घर में दरिद्रता का और गरिबी का वास होता है अंधेरा होने के बाद आप जाडू लगाने से बचें इससे माता लक्ष्मी नाराज होती है घर का कोई सदस से बाहर जाएं तो तुरंत उसके जाने के बाद जाडू नहीं लगाना चाहिए कुछ देर के बाद आप जाडू लगाएं वो भी भगवान से प्रार्थना करने के बाद जाडू को आपको छुपा करके रखना चाहिए किसी की नजर इसमें नहीं पढ़नी चाहिए जिस प्रकार धन को छुपा के रखा जाता है उसी प्रकार ज़ाडू को भी घर में आने वालों की नजरों से आपको दूर रखना चाहिए वास्तु विज्ञान के अनुसर जो लोग ज़ाडू के लिए एक स्थान बनाने के बजाए कहीं पर भी ज़ाडू ऐसे ही रख देते हैं उनके घर में आर्थिक तंगी का उन्हें सामना करना पड़ता है इससे खर्च बढ़ता है आर्थिक परेशनियों का सामना करना पड़ स जिन घरों में दूध उबलकर गिरता है, वहाँ पर अचनक पैसों का खर्च बढ़ जाता है. घर के लोग बिमार रहने लगते हैं और घरेलू जीवन में दूरियां आने की संभावना बढ़ती है. इसलिए अगली बार से इस बात का जरूर देहन रखें. बहुत से लोगों का कहना है कि दूध उबलकर गिरना शूब होता है, तो मैं उन्हें बता दूँ कि रोजाना अगर आपके घर में दूध उबलकर गिरता है रोज मर्रा की जिन्दगी में तो ये शूब नहीं है. रोज रोज ऐसा नहीं होना चाहिए. आपको इस बात का ख्य रखना चाहिए. अगर आप किसी काम से घर से बाहर जाएं और वापस आते ही आपको दर्वाजे पर सबसे पहले चिपकली के दर्शन हो जाएं, तो इसका मतलब है कि आपका बुरा समय बहुत ही जल्दी शुरू होने वाला है. ऐसे में आपको पहले ही संभल जाना चाहिए और बुरे वक्त में हिम्मत से काम लेने के लिए तैयार हो जाना चाहिए. इस बात का ध्यान रखिये दोस्तों कि वक्त कभी भी एकसान नहीं रहता है, बुरा वक्त भी निकल जाएगा, जरूरत है सिर्फ हिम्मत से काम लेने की. दोस्तों, घर में चिपकली दिखना वैसे तो शुब संकेत होता है, लेकिन अगर आपने नया घर लिया है और उसमें चिपकली मरी हुई मिल जाएं, तो घर में प्रवेश से पहले आपको पूजा हवन आधी करवा लेना चाहिए. अगर आप ऐसा नहीं करते हैं, तो उस घ घर में रहने वाले व्यक्ति की तरक्की नहीं हो पाती है, और बुरा समय हमेशा उस व्यक्ति पर हावी बना रहता है. अगर जाने अंजाने में चिपकली आपके शरीर के अंगों पर गिरती है, तो ये भी आने वाले समय का सूचक है. जैसे अगर चिपकली आपके माथे प पर या बालों पर गिरती है तो आप सतर्क हो जाएं क्योंकि इसका मतलब है कि आपके जीवन में भारी संकट आने वाला है या फिर आपकी मृत्यू नजदिक है इसी तरह से आंख का फड़कना भी आपको आने वाले समय के बारे में संकेत देता है महिलाओं की बाई आंख फड़कने का मतलब है आपके जीवन में कुछ अच्छा होने वाला है ये शुब संकेत का इशारा करता है अगर बाई आंख यानि की लेफ्ट आंख चारों दिशाओं में फड़कती है तो इसका मतलब है कि आपकी शादी के योग जल्द ही आने वाले हैं महिलाओं की दाई आंख यानि राइट आंख फड़कने का मतलब है अशुब होना दाई आंख का फड़कना आपके जीवन में संकट आने का संकेत है पुरुशों की बाई आंख यानि लेफ्ट आंख फड़कने का मतलब होता है कि आपके जीवन में अब मेहनत और दाई समय नजदीक आने वाला है. वहीं पुर्षों की दाई आँख यानी राइट आँख भड़कने का मतलब है कि आपके जीवन में कोई शुब समाचार आने वाला है. इसी तरह कव्वे से भी आपको आने वाले समय के संकित मिल सकते हैं. अगर कव्वा किसी स्त्री के सर पर आकर बैट जाए तो उस स्त्री के पती पर कोई बड़ी मुसिबत आने वाली है. अगर किसी व्यक्ति के घर पर या उसके छट पर अचानक बहुत सारे कव्वे आकर शोर मचाने लगे तो ये उस घर के मालिक पर आने वाले किसी बड़े संकट या बहुत सी समस्याओं के आने का संकित है दोस्तों घर में पड़े हुए कांच या चीनी मिट्टी के बरतन बार-बार तड़क कर तूट जाते हैं तो ये फिर दरिद्रता की और इशारा करते हैं आज के लिए बस इतना ही कमेंट में हर हर महादेव अवश्य लिखें दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करिएगा दोस्तों को शेयर जरूर करिएगा और चैनल को सबस्क्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाईएगा ताकि आने वाला नॉलेजबल वीडियो आपको सबसे पहले मिले दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए गुडबाई और थैंक्स पर वाचिंग मैं वीडियो